नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल पे आज हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश लोग सेवा आयोग तुवारा निकाली बरती की हमाचल प्रदेश लोग सेवा आयोग ने मेडिकल ओफिसर के पदों को बरने के लिए आवेदन अमंत्रित किये हैं इन पदों पर 26 जनवरी 2023 तक ओनलाइन आवेदन किया जा सकते हैं ये पद हेल्थ एंड फैमिली वेलफेर डिपार्टमेंट में बरे जाएंगे मेडिकल ओफिसर डेंटल के कुल 10 पद बरे जाएंगे जिनमें 5 पद समाने बर के उमिदवारों के लिए अरक्षित हैं जबकि 2 पद OBC के लिए 1 पद दिव्यां के लिए 1 पद बूतपूर सानित के लिए और एक पद ST वर्ग के उमिदवारों के लिए अरक्षित है Medical Officer Dental के पदोपर आवेदन करने वाले उमिदवारों के पास Bachelor of Dental Surgery यानि की BDS की डिगरी होनी चाहिए डिगरी को Dental Council of India के साथ पंजिकरत होना चाहिए इन पदोपर अप्लाई करने वाले उमिदवारों की आईउ 18-45 वर्ष के मद्दे होनी चाहिए आरक्षित वर्ग को Government Rule के इसाब से Age में Relaxation दी जाएगी Age की गंड़ना 1 जनवरी 2022 से की जाएगी उमिदवार आईउ की website पर जाकर Online मादिम से Apply कर सकते हैं Online Apply करते समय उमिदवार को शिक्षा संबंदी डोकुमेंट्स भी Upload करने होंगे जिनकी डेटेल इस तरह से है 10th का Certificate is Proof के लिए BDS का Certificate, Category Certificate, Bonofide Himachali Certificate EWS Category उमिदवार को Income Certificate या BPL Certificate Upload करना होगा इन पदों के लिए Examination Center तीन जगह रखे गए हैं शिमला, दमशाला, बंडी Medical Officer के पदों के लिए आवेदन फीस, समान्य और EWS Category के लिए 400 रुपे SC, ST, OBC, Ophimachal Pradesh के लिए 100 रुपे रखे गई है जबकि महिला उमिदवार और X-Service Man के लिए कोई भी फीस नहीं लिए जाएगी Medical Officer के पद के लिए Chain प्रिकरिया दो स्क्रेज की रहेगी पहली स्क्रेज में Screening Test होगा जिसमें 70 questions BTS degree से संबंदित पूछे जाएंगे 20 questions HPGK के पूछे जाएंगे 10 questions National और International GK के पूछे जाएंगे कुल सो Multiple Choice Question का एक्जाम लिया जाएगा और समय दो गंटे का दिया जाएगा Screening Test में Chain तो मिदवारों को Personality Test के लिए बुलाया जाएगा अधिक जानकारी के लिए advertisement जुरूर देख लिए जिसका link मैंने description box में डाल दिया है धन्याबात